दिल्ली पानी पानी हर साल यही कहानी मालो दिल्ली दरिया है और डूप के जाना है मॉंसून की पहली बारिश में दिल्ली के सडके डूप गई, मालो सडके दरिया में तबदील हो गई, यह एक रिपोर्ट देखिये है और दूब के जाना है साल बेशक बदल जाए लेकिन हालात नहीं बदलती मॉल्टून की पहली बारिश हो या आखरी दिल्ली हर बारिश में ऐसी ही दिखती है सड़क समंदर शेहर के अंदर दिल्ली का कोई ऐसा इलाका नहीं जहां सहलाब जैसी इस्थिती ना हो एक-एक तस्वेर दिल्ली सरकार और नगर निगम की लापरवाही और बदिंतजामी का जीता जाकता सबूत है दिल्ली में अलग-अलग जगा इसी तरह से वाटर लॉगिंग हुआ है और ट्रैफिक की बड़ी समस्या खड़ी हो गई है इस वक्त आईटीओ पे यहां दो रेड लाइट है लेकिन दोनों रेड लाइट पे लगातार इसी तरह की स्थिती बनी हुई है इंद्रा गांधी एरपोर्ट, मिंटो रोड, कनावट प्लेस, तीन मूर्ती मार्ग, नेशनल मीडिया सेंटर, शांतिपत, सारे इलाके मानो सैलाब में समा चुके है अभी मौनसून ने बस दस्तक भर दी है, सोचिये जब मौनसून अपने चरम पर होगा, तो क्या होगा हलाकि दिल्ली हर साल डूपती है, तस्वीर कमोबेश, हर साल ऐसी ही दिखती है दिल्ली डूपती है, और लोग तैरते है, फिर शुरू होती है राजनी थी एक दूसरे पर आरोप प्रत्यारों, जल भराव हुआ, तो बीजेपी के पारशत दिल्ली की सड़कों पर बोट चलाने लगी कभी बुंद बुंद पानी को तरस्ती दिल्ली आज बारिश में आकंठ डूप चुकी है दिल्ली वालों का क्या है, वो बिना पानी के भी परेशान थे, और अब पानी से भी परेशान है सवाल ये है कि हर बार यही तस्वीर लोगों की परेशानी का अंदाजा आप इस तस्वीर से लगा सकते हैं इस अंडर पास में फसी हुई है करनट प्लेज की तस्वीर देखेएं दिल्ली का दिल कहा जाता है लेकिन इस दिल में धर्या की दस्तक हो चुकी है क्या बस, क्या कार, क्या ओटो, सभी पानी में मानो तैर रहे हैं और इस पानी में जिस बाइक सवार की बाइक बंद हो चुकी है उससे पूछिए पानी से परेशानी क्या होती है दिल्ली का तीन मूर्ती मार बारिश के पानी से लबालब है तस्वीर वही गाडिया फसी, लोग परेशान और आदमी पर बाइक सवाई दिल्ली का शांतिपत यानि चानक्य पुरी का ओप औशिलाका जहां कई विदेशी दूतावास भी मौजूद है लेकिन बारिश के बाद शांतिपत के हाला देखिए, सडक पूरी तरह से जलमगन हो चुका है नेशनल मीडिया सेंटर यानि राइसीना रोड की ये तस्वीर है, जहां बड़े बड़े नेताओं के ठिकाने हैं लेकिन इस सडक की तस्वीर देखिए, जहां बाइक पर आज आदमी नहीं, आदमी पर बाइक सवार है इस वक्त हमारी मौजूद की है, नाशनल मीडिया सेंटर के सामने राइसीना रोड है और यहां आप देखें, जहां मैं खड़ी हूँ, मेरे घुटले से थोड़ा नीचे बस पानी रहे गया है और यह पानी जो है, तीनों रोड से भर कर यहां पर इस तरीके का बना हुआ है आप देख रहे हैं, जो लोग फुट पात पर भी चल रहे हैं, उनके पास, उनके पैरों तक भी पानी पहुचा हुआ और मैं सड़क पर हूँ, और यहां आप देखें कि जो गाडिया आ रही है, उससे अंदाजा लगेगा कि कितना पानी यहां पर भरा हुआ है आप देख रहे हैं कि मैं बिल्कुल सड़क पर चल रही है, और ऐसा लग रहा होगा कि मैं कहीं पानी की किसी जगह पर हूँ और यहां आप देखें कि मेरे घुटने से तकरीबन टच होता हुआ पानी है, इस पूरी सड़क का बारिश से राजधानी इस वक्त पानी पानी है और इसी वीच दिल्ली एरपोर्ट पर एक हासा भी हो गया टर्मिनल वन पर शेट किरने से बड़ा हासा हुआ, बारिश की वज़े से छट किरने से वहां मौजूद कई कारे दब गई जिसके बार दिल्ली एरपोर्ट के टर्मिनल वन से सभी उड़ानों को रद करना पड़ा और इसी के साथ खबरों में फिलाल इतना ही, नमस्कार